एक तरफ कोरोना ने पूरे देश में तबाही मचा दिया है तो दूसरी तरफ दम तोड़ रहे मरीजों के परिजन अपना धैर्य खो रहे हैं और अस्पतालों में तोड़फोड़ मारपीट हो रही है. कई जगहों पर डाक्टरों पर या अस्पताल कर्मियों पर लापरवाही के आरोप भी लग रहे हैं. नित नए दिन ऐसी घटनाओं से डाक्टर और उनका सपोर्टिंग स्टाफ भी डरा हुआ है. डाक्टर भी भारी तनाव में है. कई जगहों पर तो लोग हड़ताल पर चले गए, जिससे स्वास्थ्य सेवायें बाधित हुई. ऐसे में फिर एक बुरी खबर आई है उत्तर प्रदेश के kannauj जिले से, जहां मेडिकल कालेज तिर्वा में तीमारदारों और डाक्टरों के बीच मारपीट हुई है. बताया जा रहा है कि दोनों पक्षों के बीच जमकर मारपीट हुई. यह हंगामा इंमरजेंसी में महिला की मौत के बाद शुरू हुआ. आक्सीजन बेड न मिलने का आरोप लगाकर परिजन डाक्टर के साथ भिड़ गए. सूचना पर मौके पर पहुंची पुलिस ने दोनों पक्षों को समझा बुझाकर शांत कराया. वहीं मृत महिला के बेटे ने अस्पताल प्रशासन पर गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि मैं विनती करता रहा लेकिन डाक्टरों ने अनसुना कर दिया. मुझसे कहा कि ऑक्सीजन क्या हमारे घर में बनती है. आप खुद सुनिए मृत महिला के बेटे की जुबानी।
मेरा नाम राहुल पाल है और हम अपनी माता जी को तिर्वा मेडिकल कॉलेज में लेके गए थे। वहाँ मैंने डॉक्टर लोगों से भीख मांगी कि मेरी माता जी की जी की जान बचा लो, और उन्हें ऑक्सीजन की की कमी के कारण उनकी सांस रुक रही थी। और जब डॉक्टर लोगों से ज़्यादा भीख मांगी हमने हमने कहा प्लीज़ भर लो, तो वो लोग उल्टा सीधा बोलने लगे कि ऑक्सीजन क्या मेरे घर में बनती है, हम नहीं जिम्मेदार हैं और इसके लिए हम क्या करें। मेरी माता जी को स्ट्रेचर जो नीचे लिटा दिया गया, वहाँ खाम खाम वो केवल दिखावे के लिए एक मास्क लगा दिया गया उसमें कोई, और वो जो है पाँच मिनट बाद मेरी माता जी एक्सपायर हो गई। फिर हमने लोगों ने कहा आपने ऑक्सीजन नहीं लगाई इसलिए माता जी एक्सपायर हो गए, तो वो लोग हमारे ऊपर भी हाथापाई की और हमारे साथ में जो पत्रकार लोग थे और सभी लोगों के ऊपर हाथापाई की और इन पे उचित कार्रवाई की जाए।
उससे पहले जब आप एम्बुलेंस में थे तो ऑक्सीजन लेवल सही था उनका?
हाँ हाँ, जब एम्बुलेंस में गए तो बिल्कुल माता जी मेरी हमसे बात कर रही थी, बिल्कुल ठीक था ऑक्सीजन लेवल। और जब हम लोग वहाँ वहाँ ऑक्सीजन मिल रही थी, बिल्कुल ठीक थी, एकदम हेल्दी थी।
उनको ऑक्सीजन मिल रही थी एम्बुलेंस में?
जैसे ही उतारा तो मैं भीख मांगने लगा, हमने कहा अब यहाँ पे ऑक्सीजन नहीं मिल रही है, चूँकि पहले बात की थी तो उन्होंने
तो कितनी देर तक लिटाए रहे वहाँ हॉस्पिटल में?
साहब हॉस्पिटल में लगभग आधा घंटा नीचे स्ट्रेचर के नीचे लिटाए, नहीं नहीं कोई उपलब्ध नहीं कराई और बहुत ही सभी लोगों से बदतमीजी थी।
उन्होंने ऑक्सीजन उपलब्ध नहीं कराई? क्या नाम है आपकी माता जी का?
और मेरी माता जी का राजबेटी पालना।